नमस्कार, मैं रवि कामरा सिटी डायलॉग्स में आज आपका स्वागत करता हूँ। और आज एक बहुत अद्भुत शख्सियत हमारे साथ हैं, जिनको फिल्म के बारे में जैसे उनके अंदर से निकलती हैं फिल्म की बातें, फिल्म की जो डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में जो चौकसे साहब, Jai Prakash Chouksey साहब, जो रोज़ दैनिक भास्कर में पर्दे के पीछे नाम से जो कॉलम लिखते हैं पिछले 24 साल से, आज सौभाग्य की बात है कि वो हमारे साथ हैं और हम उनसे जानेंगे उस कॉलम के बारे में, पिक्चर्स के बारे में, एक्टर्स के बारे में और उस सारे एक माहौल के बारे में जो पिक्चरों से हमारे जहन में जुड़ा हुआ है। अपने रोज़ पढ़ते हैं पर्दे के पीछे और ऐसा हैरानगी होती है कि इतना ज़्यादा बातें कैसे किसी को याद रह सकती हैं और कैसे कोई उनको इस तरह से एक पंक्तिबद्ध कर सकता है। तो आज एक बड़े सौभाग्य की बात है कि Jai Prakash Chouksey साहब के पास बैठे हैं हम और उन्हीं से थोड़ी सी जानकारी भी लेते हैं और आनंद भी लेते हैं और इस चीज़ पे उन स्मृतियों में चलेंगे जो Jai Prakash Chouksey साहब के मन के अंदर हैं, फिल्म लाइन की ढेर सारी बातें। और इसके बजाय कि बात कहीं और से शुरू करें तो Jai Prakash Chouksey साहब के पास ही चलते हैं और उनसे बात करते हैं कि चौकसे साहब, ये आप इतना जो भंडार है ये इसके बारे में आप हमें कुछ थोड़ा सा कहें।
शुक्रिया आपका। देखिए, मुझे दैनिक भास्कर में ये कॉलम लिखते हुए ये चौबीसवां साल चल रहा है। ये दस नवंबर को चौबीस साल पूरे हो जाएंगे।
अच्छा लिखा या बुरा लिखा, ये तो पाठक बताता है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि 24 साल में एक दिन की भी गैरहाजिरी नहीं है।
नहीं।
ये कॉलम है सोमवार से शनिवार तक, इतवार को नहीं होता, सोमवार से शनिवार तक। तो 24 बरस तक लगातार कॉलम लिखा है, अभी भी लिख रहा हूँ और एक भी दिन की गैरहाजिरी नहीं है। जबकि 24 सालों में मैं कई बार बीमार पड़ा हूँ और कई मुख्तलिफ शहरों में बीमार पड़ा हूँ, कभी बम्बई में, कभी इंदौर में, कभी नागपुर में। तो मैंने अस्पताल से भी अपना कॉलम लिखा है।
क्या बात।
अब ये ये जानकारियाँ जो है, इसका कारण ये है कि मैं पचास पचपन साल से फिल्म इंडस्ट्री से डायरेक्टली जुड़ा हुआ हूँ
जी।
और मेरा रिश्ता फिल्म इंडस्ट्री के लोगों से दो तरह का है। एक तो व्यक्तिगत रिश्ता है, दूसरा व्यावसायिक रिश्ता है। हम पेशे से फिल्म वितरक हैं, मध्य प्रदेश के लिए फिल्मों के अधिकार खरीदते हैं। तो मैंने इन तमाम लोगों की फिल्मों के अधिकार भी खरीदे हैं और ये व्यवसाय अब पिछले कुछ सालों से मेरे दोनों बेटे चला रहे हैं, आदित्य चौकसे और प्रमथ्यू चौकसे।
अगर ऐसे ही मैं अपने थोड़े से इंटरेस्ट की बात करूं, देव साहब पे हम कभी चर्चा करते हैं तो देव साहब पे आप काफ़ी लिखा है आपने, तो देव साहब के साथ मुलाकात का कोई संस्मरण, कोई चीज़ बताएं जरा।
ये क्या एग्जैक्टली ईयर तो मुझे याद नहीं है सन वगैरह, पर एक दौर ऐसा था कि मैं बॉम्बे में पत्रकार था, फ्रीलांस पत्रकार, किसी अखबार से जुड़ा हुआ नहीं था।
जी।
तो <clears throat> वहाँ पर एक नया अखबार शुरू हुआ, टेक टू नाम था उसका, टेक टू। ये फिल्म की लैंग्वेज है, take one, take two, take three, take four होता है। अखबार का नाम था टेक टू और इसमें इसको निकाला था हेमा मालिनी के सेक्रेटरी, देवानंद साहब का सेक्रेटरी और अमित खन्ना, ये तीन लोगों ने मिलकर अखबार शुरू किया था। और इस अखबार के पहले एडिटर थे विनोद, जो बाद में विनोद मेहता, जो बाद में बहुत महान संपादक साबित हुए आउटलुक के, आउटलुक के वो बहुत महान संपादक, वो उस समय वहाँ पर थे।
मेहता, आउटलुक।
तो मैंने उनको देवानंद पर एक आर्टिकल दिया, उन्होंने पढ़ के कहा ये हम नहीं छापेंगे, इसमें कुछ बातें देवानंद के खिलाफ है।
अच्छा।
तो मैंने साहब मैं तो, मेरी तो रोजी रोटी है। तो उन्होंने शायद मजाक में ही कहा होगा, उनका अच्छा देवानंद से परमिशन लेके आओ। लेकिन मैं तो गंभीरता से देवानंद साहब के दफ्तर पहुंच गया।
तो खार में उनका दफ्तर होता था और वो बड़ी पुराना कंपाउंड है, उसमें बहुत सारी बिल्डिंग है। Devanand साहब का जो दफ्तर था वो पहले माले पे था, ग्राउंड फ्लोर पर नहीं था। और वो लकड़ी की सीढ़ियाँ जाती थी ऊपर और वो बिल्कुल रेल के डब्बे की तरह उनका ऑफिस था। पहले कमरे में रिसेप्शन है, फिर अकाउंट सेक्शन वगैरह वगैरह। आखिरी कमरे में देव साहब बैठते थे।
अच्छा।
तो मैं देव साहब को मिलने गया, मैंने कहा साहब ये आर्टिकल टेक टू में इनकार किया, आप देख लीजिए। तो उन्होंने पढ़ा। पढ़ने के बाद मुझसे बात करने के पहले उन्होंने अपने ऑपरेटर से कहा कि टेक टू के एडिटर को फ़ोन लगाओ। फिर फ़ोन पे बोले कि देखिए ये आर्टिकल आप ज़रूर प्रकाशित कीजिए और जो आप यूजुअल रेमुनरेशन देते हैं, मेहनताना देते हैं, उससे डबल दीजिएगा, क्योंकि इनकी रोजी रोटी पत्रकार है, दीजिए।
अच्छा।
और ठीक है, कुछ बातें मेरे ख़िलाफ़ लिखी है, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा कि आप इसको प्रकाशित करें। और अंग्रेज़ी भाषा तो बहुत ही अच्छी लिखी है, इसलिए भी यह आर्टिकल पढ़ा जा सकता है। तो उस आर्टिकल का पहला सेंटेंस था, the life and time, the life and times of Dev Anand revolve round the accident of his being born a very handsome person.
अच्छा।
कि ये Devanand साहब की ज़िंदगी और उनकी फिल्में और उनके सारे काम इस इत्तेफाक के गिर्द घूमते हैं कि वो उनको ईश्वर ने बहुत सुंदर पैदा किया है, बहुत खूबसूरत पैदा किया है।
बात भी पते की कही आप।
बात पते की भी है, लेकिन थोड़ी बुराई भी है कि क्या आप मेरे बारे में सिर्फ इसलिए लिख रहे हैं कि मैं खूबसूरत हूँ, इसलिए लिख रहे हैं कि मैं बुद्धिमान हूँ। ऐसी बात नहीं, उसमें आलोचना छुपी हुई है। बहुत Devanand बहुत शार्प थे, उन्होंने पकड़ ली बात, उन्होंने उसको प्रकाशित भी कराया। और उसके बाद Devanand साहब से कई बार मुलाकातें हुई हैं।
अच्छा।
और वो तो क्या है साहब, Devanand साहब का लाइफ में पहली बात तो वो बहुत तेज़ चलते थे पैदल। कई बार उनके साथ पैदल चलने का मुझे अवसर मिला तो मुझे दौड़ना पड़ता था, उनकी चाल और मेरा दौड़ना बराबर होता था। फिर Devanand साहब का टेम्परामेंट जो है वो हिंदुस्तानी तो हैं, लेकिन टेम्परामेंट उनका एक अंग्रेज आदमी का था।
अच्छा जी।
जैसे अंग्रेज आदमी का टेम्परामेंट होता है वैसा टेम्परामेंट था। तो मसला ये है कि Devanand साहब के फादर बहुत मशहूर लॉयर थे, बहुत मशहूर लॉयर थे और बहुत सक्सेसफुल लॉयर थे। तो उन्होंने उनके घर में तमाम चीज़ें अंग्रेजी ढंग की होती थी, डाइनिंग टेबल और ये सब, और कांटा चम्मच से खाना, ये सब होता था। लेकिन भीतर से वो बेहद भारतीय थे। जब चेतन आनंद बड़े हुए तो उन्होंने चेतन आनंद से कहा कि गुरुकुल कांगड़ी जाओ, और भारतीय संस्कृति का अध्ययन करो।
ठीक है।
हाँ, तो गुरुकुल कांगड़ी चेतन आनंद को भेजा। जब Devanand ने इम्तिहान वगैरह पास कर लिए तो उनको कहा कि आप भी गुरुकुल कांगड़ी जाइए। तो Devanand Devanand का मैं नहीं जाऊंगा, मेरा इस तरह की बातों में कोई रुचि ही नहीं है। मेरी रुचि जिन बातों में है वो आज है, टुडे, आज क्या है, इनमें मेरी रुचि है। पाँच हज़ार साल पहले मेरे देश की संस्कृति क्या कहती है, इसके बारे में मैं जानना नहीं चाहता। वो महान है, सब कुछ ठीक है, लेकिन मैं जानना नहीं चाहता, मैं आज के बारे में जानना चाहता हूँ। तो Devanand साहब का तो ये था कि उनके दिमाग में कोई ख्याल आया तो वो फ़ौरन लिख डालते थे। और मैं तो कह रहा हूँ कि वो जो लिखते थे, कागज़ पे स्याही सूखने के पहले वो सेट डिज़ाइन करने का ऑर्डर दे देते थे। सेट मुकम्मल हो या ना हो, पूरा सा बन जाए और वो शूटिंग शुरू कर देते। उनको हर चीज़ की जल्दी बहुत थी,
अच्छा।
बहुत तेज़ी के साथ काम करते थे। देखिए ना, Devanand साहब ने अपना एक्टर बने वो 1946 में, पहली फिल्म थी हम एक हैं, हुँ? और 49 में उन्होंने अपना प्रोडक्शन हाउस खोल लिया। उस समय तक तो 49 तक तो बड़े स्टार भी नहीं थे, एक्टर ज़रूर थे पर बड़े स्टार नहीं थे। 49 में उन्होंने नवकेतन फिल्म संस्था खोल ली। पहली तीन या चार फिल्में चेतन आनंद साहब ने डायरेक्ट की हैं, बाद में विजय आनंद ने डायरेक्ट की है फिल्में। तो दूसरा ये कि Devanand साहब को फेलुअर से कभी डर नहीं लगता था कि भाई मेरी फिल्म नहीं चलेगी तो क्या होगा, उनको कभी इसका डर ही नहीं लगता था। मेरे ख्याल से कभी उन्होंने रजिस्टर खोल के देखा ही नहीं कि किस फिल्म ने क्या मुनाफा दिया, किसने क्या नहीं दिया है। और उनका क्या है कि उनके साथ बहुत अजीब और गरीब इत्तेफाक हुआ है। जैसे मैं आपको बताऊं, हीरा पन्ना की शूटिंग के लिए बैंगलोर गए थे वो। तो बैंगलोर में उनका पुराना दोस्त था, तो उसके बाद सब पैसे रख दिए कि भाई ये पैसे रखो और ये मेरा प्रोडक्शन वाला है, ये रोज आके तुमसे जितनी ज़रूरत होगी ले जाएगा। तो दस बारह दिन पंद्रह दिन छुट्टी हो गई। जब वो जाने लगे तो उनके दोस्त ने कहा यार ये हिसाब है और कुछ पैसे तेरे बचे हैं, लेकिन मैं तुझे पैसे दूंगा नहीं क्योंकि मैं खा गया हिसाब, लेकिन ये है। Devanand का क्या, इन बातों को कोई फर्क नहीं पड़ता। देवा साहब वापस मुंबई आ गए। कोई दस साल बाद इसके Devanand साहब को चिट्ठी आई बेंगलोर अथॉरिटीज़ की कि यहाँ पर आपके नाम का एक बंगला है
आपके नाम का बंगला।
हाँ और वो वहाँ सड़क चौड़ी की जा रही है तो बगीचे का दस फुट ज़मीन सरकार को लेना है। तो Dev Anand साहब ने रिकॉल किया कि वो दोस्त को जो पैसा दे गए थे, जो पैसा बचा था, उसने उसका मकान खरीद लिया, इनके नाम पे, Dev Anand के नाम पे। अच्छा वो ज़माना तो ये नहीं था ना कि प्रॉपर्टी खरीदना हो तो आधार कार्ड दिखाओ और ये करो, ऐसा कुछ नहीं था। उस ज़माने में लोग खरीद लेते थे प्रॉपर्टी। हाँ तो Dev Anand साहब को ऐसा इत्तेफाक उनके साथ दो बार हुआ है। एक बार तो बहुत कमाल हुआ, वो आयरिश पार्क के अपने बंगले में बैठे थे और एक अंग्रेज उनसे मिलने आया। उसने कहा, साहब, मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे, मैंने पिछले पाँच साल में आपको किराया दिया ही नहीं है। तो किराया किस बात का? तो उनका पाली हिल में एक आपका बंगला है जिसमें मैं पंद्रह साल से किराएदार हूँ, पाँच साल से मैंने किराया भी नहीं दिया। अब मैं जा रहा हूँ मेरे वतन, तो सोचा चाबी आपको दे के जाऊँ। तो उन्होंने कहा चाबी छोड़ो, गाड़ी में बैठ के मुझे बंगला भी तो दिखाओ है कहाँ। ये वही जगह है जहाँ अभी उनके बेटे डबिंग सेंटर चलाते हैं पाली हिल पर। ऋषि कपूर के बंगले से थोड़ी दूर पर वो एक बंगला है जहाँ पर Dev Anand साहब के बेटे डबिंग थिएटर चलाते हैं, जहाँ फिल्म का पोस्ट प्रोडक्शन का काम होता है। तो ऐसी प्रॉपर्टीज़ उनको मिल गई है जो उन्होंने इंटेंशनली नहीं खरीदी थी, ऐसा इरादा भी नहीं था, पर उनके साथ इस तरह का इत्तेफाक हुआ है। तो मैं आपको जो बता रहा था कि उन्होंने अपने पिता से कहा कि मैं गुरुकुल कांगड़ी नहीं जाऊंगा, वो बात मैं आपको तफसील से कहना चाहता हूँ कि इसका ये मतलब कतई नहीं है कि भारतीय संस्कृति में उनका विश्वास नहीं था, ऐसा मतलब नहीं है। वो एक मॉडर्न आदमी थे और उनको इस कदर मॉडर्निटी के प्रति वो सजग थे कि जब वो बीमार रहने लगे और डॉक्टरों का इलाज चल रहा था और उनको ऐसा अंदाज लग गया कि अब महीने पंद्रह दिन से ज़्यादा मेरे पास नहीं है, तो इंग्लैंड चले गए वो। इंग्लैंड में उन्होंने कमरा किराए से लिया, वहाँ अपना लिखा विल वगैरह। तो Dev Anand की डेथ इंग्लैंड में हुई है और अंतिम संस्कार भी इंग्लैंड में हुआ। ऐसा उन्होंने इसलिए किया कि हिंदुस्तान में अगर उनकी डेथ होगी तो बहुत तमाशा होगा, बहुत शव यात्रा में हज़ारों लोग शामिल होंगे और एक जैसा आपने बाद में राजेश खन्ना की डेथ में देखा ही है, हम्म, तो वो होता है ऐसा सब बड़े लोगों के डेथ में। और राज साहब की डेथ के वक्त भी चैम्बूर में तमाम पुलिस वगैरह लगी थी और हज़ारों लाखों लोगों की भीड़ थी, तो ये तो होता है ऐसा। तो ये इस मायने में उसको मैं अंग्रेज आदमी कह रहा हूँ। हाँ, इसका ये मतलब नहीं कि भारतीय संस्कृति से लगाव नहीं है। उनकी कंपनी का नाम देखो, भारतीय नाम है, नवकेतन, नवकेतन फिल्म से। हम्म?
आपने डेथ की बात की तो मैं ये कुछ उस समय के पेपर्स हैं आप ज़रा एक बार देखिए।
हाँ।
डीएनए लिख रहा है कि रोमांस इज़ डेड. भास्कर ने लिखा था कि वो मैं ज़िंदगी का साथ निभाता चला गया।
हाँ। जी हाँ जी हाँ।
तो उन्होंने ज़िंदगी का साथ तो वाकई जैसा आप बता रहे हैं कि खूब निभाया और पूरे एक जोश के साथ निभाया।
जी हाँ जी हाँ। अच्छा एक आप बता तो Devanand का टेम्परामेंट आप एक छोटी सी घटना से आपको समझ में आ जाएगा।
जी।
कल्पना कार्तिक के साथ वो शूटिंग कर रहे थे। हम्म। कल्पना कार्तिक को उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था फिल्मों में, और वो मनी मन कल्पना कार्तिक से प्रेम भी करते थे और कल्पना कार्तिक भी उनको प्रेम करते थे। तो एक दिन शूटिंग के समय उन्होंने कल्पना से कहा कि हम लोग एक दूसरे को प्रेम करते हैं, हमको शादी कर लेना चाहिए।
अच्छा।
तो कल्पना की रजामंदी उन्होंने ले ली और स्टूडियो में शूटिंग के दरमियान उन्होंने शादी भी कर ली।
अच्छा।
तो मेरे को तो ऐसा लगता है कि वो जिस पुजारी ने श्लोक व्लोक पढ़े हैं वो शायद फिल्म में पुजारी की एक्टिंग करता होगा, स्टूडियो में कहाँ से ब्राह्मण लेके आ गए, क्या किया। लेकिन वो अगर मन में विचार आया फट से कर देना चाहिए, ये टेम्परामेंट है।
ये टेम्परामेंट था।
विचार आया फट से कर लिया।
लेकिन चाहे पुजारी इस, वो शूटिंग वाला रहा होगा, लेकिन उन्होंने निभाई तो फिर बाकी सारी उम्र निभाई।
और हाँ हाँ मैंने निभाई है, बिल्कुल निभाई है, ऐसी बात नहीं है। और उनकी डेथ के बाद कल्पना कार्तिक बांद्रा में आ, सलमान खान के घर जाते हैं, उसके पहले कॉर्नर पे एक चर्च है, उस चर्च में वो रोज सारा दिन चर्च में बिताती थी।
अच्छा।
तो पर्ल एस बक ने आर के नारायण का नॉवेल पढ़ा गाइड, और उन्होंने फिल्म बनाने का तय किया। तो एक फिल्म निर्देशक अमेरिका में टेड डेनेस्की नाम था उनका, मेरा तलफ़ुज़ शायद सही नहीं है, वो डेनेस्की है डेनविस्की है, ऐसा कुछ नाम था। तो बहरहाल टेड के साथ वो इंडिया आए और Dev Anand साहब से उन्होंने मुलाकात की और बातचीत की। तो Dev Anand साहब तो सहज तैयार हो गए, ठीक है फिल्म बना डालते हैं। शूटिंग शुरू की जाए। तो उन्होंने चेतन आनंद को अप्रोच किया कि भाई एक डायरेक्टर तो वहाँ से है और फिल्म दो लैंग्वेज में बन रही है, इंग्लिश और हिंदी, हिंदुस्तानी। सात आठ दिन की शूटिंग हुई होगी और चेतन साहब ने कहा कि देखो Dev Anand, अमेरिकन डायरेक्टर का नज़रिया और मेरा नज़रिया बिल्कुल अलग अलग है, तो मेरे लिए ऐसी किसी फिल्म को बनाना मुमकिन नहीं है जिसके दो डायरेक्टर हों, तो मैं तो इससे बाहर जा रहा हूँ।
तो देव साहब ने तुरंत विजय आनंद से बात की कि तुम इसको डायरेक्ट करो। तो विजय आनंद का देखिए, ये अमेरिकन लोग अपनी स्क्रिप्ट लेके आए हैं नॉवेल के ऊपर, ये अपने ढंग से फिल्म बनाना है, इनकी पूरी फिल्म बन जाने दीजिए आप पूरी। इस में इस बीच में मैं इसी स्क्रिप्ट पे काम करके दोबारा इसको लिखूंगा, क्योंकि हिंदुस्तानी फिल्म में गाने होते हैं, इसमें कोई गाना नहीं है। तो ये फिल्म की पूरी शूटिंग हो जाने दीजिए, छः आठ महीने बीत जाने दीजिए, तब तक मैं काम करता हूँ, फिर गाइड हम दोबारा शूट करेंगे। तो गाइड दोबारा शूट हुई है, इसमें एस डी बर्मन का म्यूज़िक है और शैलेंद्र के गाने हैं। और देखिए ये विजयानंद और एस डी बर्मन और शैलेंद्र तीनों का कमाल है कि वो जो रोज़ी कैरेक्टर है, उसकी जो हीरोइन है रोज़ी, गाने के मुखड़े में एक पूरा कैरेक्टर डिफाइन कर दिया। तोड़ के बंधन बांधी पायल, आज फिर जीने का इरादा है, आज फिर मरने की तमन्ना है। क्या बात है। ये hats off to Shailendra, S D Burman साहब। और ये सिलसिला देखिए काफ़ी सालों तक चलता रहा। फिर Dev Anand साहब ने कहा कि अब मैं अपनी फिल्में खुद डायरेक्ट करूंगा। तो प्रेम पुजारी पहली फिल्म है जिसका डायरेक्शन उन्होंने किया। तो उस समय विजयानंद ने कहा कि अच्छा अब आप डायरेक्शन में जा रहे हो तो मैं एक्टिंग में जाता हूँ। तो Dev Anand साहब की तीन, विजयानंद साहब की तीन चार हिट, हिट फिल्में आई हैं। कोरा कागज नाम था एक, जया बच्चन के साथ की थी उन्होंने। और मुझे नाम याद नहीं आ रहा, मैं तुलसी तेरे आंगन की राज खोसला की फिल्म है, उसमें भी विजयानंद साहब हीरो हैं। तो विजयानंद जो डायरेक्टर था वो एक्टर बन गया और एक्टर Dev Anand साहब ने डायरेक्शन शुरू कर दिया। तो ये तीनों ही भाई बहुत टैलेंटेड लोग थे, बहुत प्रतिभा संपन्न लोग थे। और ये Dev Anand का, का व्यक्तित्व तो ऐसा व्यक्तित्व है जहाँ पूर्व और पश्चिम की मुलाकात होती है, वेस्टर्न कल्चर ईस्टर्न कल्चर की मुलाकात होती है, वो Dev Anand है। Dev Anand उस पुल का नाम कह सकते हैं हम जहाँ पश्चिम और पूर्व का मिलन होता है।
मैंने सुना था वो जिस देश में गंगा बहती है उसको मैं भी शायद Dev Anand साहब के साथ कुछ ऐसा हुआ था।
हाँ बताता हूँ, हाँ हाँ, ये एक ऐसा सही आपने याद दिला दिया मुझे, ये एक अजीब इत्तेफाक है कि जिस देश में गंगा बहती है कि बनने की कुछ क्रेडिट Dev Anand साहब को भी जाती है। सुनने में आपको अजीब लगेगा, ये पिक्चर है राज कपूर साहब की। हुआ ये कि अर्जुन देव रश ने स्क्रिप्ट लिखी और वो देवानंद को स्क्रिप्ट सुनाने के लिए गए। तो देवानंद ने पूरी स्क्रिप्ट सुनने के बाद कहा कि भाई देखो, इसका हीरो गांव का एक आदमी है, मैं गांव के आदमी का रोल करता ही नहीं हूँ। मेरी सारी फिल्मों में शहरी नौजवान हूँ, कई फिल्मों में शहरी बेरोजगार नौजवान हूँ। हम्म? सिर्फ एक फिल्म में गांव का काम मैंने किया है और वो तजुर्बा इतना ख़राब था कि दोबारा नहीं करूँगा। वो इंसानियत नाम की फिल्म थी जिसमें दिलीप साहब भी थे, Dev Anand साहब भी थे। वो बहुत ही ख़राब फिल्म थी, वो कामयाब भी नहीं हुई, कई लोगों को याद भी नहीं होगा। तो बहरहाल उन्होंने अर्जुन देव रश से कहा कि आपकी फिल्म में गांव का वातावरण है, गांव का एक आदमी है जो इधर उधर जाता रहता है, तो ये मेरे काम की नहीं है, इस तरह की फिल्म राज कपूर बना सकता है। तो उन्होंने वहीं से राज कपूर को फ़ोन लगाया कि अर्जुन देव रश नाम का राइटर है, भेज रहा हूँ, उसकी कहानी मेरे तो काम की नहीं है, शायद तुम्हारे काम की हो, तुम सुन के खुद फैसला कर लेना। तो अर्जुन देव रश के देवानंद का रिकमेंडेशन लेकर राज कपूर के पास पहुंचे। उस दिन राज साहब के कमरे में शैलेंद्र, शंकर जयकिशन भी, हसरत जयपुरी बैठे थे। वो उनका रोज का ही मिलना जुलना था। तो वहाँ आके अर्जुन देव रश साहब ने अपनी कहानी सुनाई। कहानी सुनाने के बाद राज कपूर साहब ने कहा कि आप ऑफिस जाके साइनिंग अमाउंट ले लीजिए, ये कहानी मेरी हो गई। तो अर्जुन देव रश के जाने के बाद शंकर जी के ने कहा कि राज कपूर ये तुम क्या कर रहे हो यार, इस पिक्चर में एक डाकू की कहानी है, म्यूजिक की कोई गुंजाइश नहीं है, एक भी गाने की सिचुएशन हमको नज़र नहीं आती है, तो तुम तो ऐसा करो भैया, जागते रहो में सलील चौधरी लिया था, इसमें भी सलील चौधरी को ले लो। तो राज कपूर ने कहा हम इस बारे में फिर बात करेंगे पंद्रह दिन बाद। तो पंद्रह दिन बाद फिर मीटिंग बुलाई और इस बार राज कपूर ने उसी कहानी को अपने अंदाज में सुनाना शुरू किया। तो ग्यारह गानों की सिचुएशन उसमें है, वो राज कपूर की बनाई हुई सिचुएशन है।
ग्यारह गानों।
अच्छा, देव साहब का क्या था कि वो राज कपूर को दावतें देने का बहुत शौक था, तो उनकी दावतों में दिलीप साहब और देवानंद तीनों मिल बैठते थे। तो ऐसी ही कोई बातचीत में कहा गया कि यार देवानंद एक आध रोज तुम भी दावत रखो। देवानंद कहा ठीक है, अगले संडे को आ जाना। तो दिलीप कुमार और राज कपूर साहब देवानंद साहब के यहाँ गए, कुछ और आठ दस लोग आए हुए थे, पार्टी वार्टी शुरू हो गई, खाना पीना चलने लगा। साढ़े दस बजे सडनली दिलीप कुमार ने राज कपूर से कहा कि भैया मेजबान तो गायब हो गया, जिसके यहाँ हम दावत पर आए हैं देवानंद साहब, वो तो नजर नहीं आ रहे, और वो कब चले गए, कहाँ चले गए, कुछ खबर ही नहीं है।
तो पता चला कि देवानंद साहब को जल्दी सोने की आदत थी और जल्दी उठने की आदत थी और वो ज़्यादा शराब वराब पीते भी नहीं थे। और उनको मालूम था कि ये दोनों अब दिलीप कुमार राज कपूर मिले तो ये सुबह चार बजे तक पीते रह गए। दोनों ज़बरदस्त कैपेसिटी थी पीने खाने की। तो वो तो अपने उठ के सोने चले गए। तो दिलीप कुमार राज कपूर ने तय किया कि अच्छा ठीक है, अब हम उस समय तक पीते रहेंगे जब तक ये उठता नहीं है, इससे उठ के मिल के ही जाएँगे। तो ऐसे सुबह चार पाँच बजे तक वो लोग चलते रहे। वो देखिए, ये सब अखबारों ने खबर फैलाई भी होगी कि दिलीप कुमार और राज कपूर के बीच में नहीं बनती थी या ऐसा कुछ भी नहीं था। ये तीनों एक दूसरे के गहरे दोस्त थे।
तो आज जो हम सुन पाए, समझ पाए भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के बारे में, वो एक नया ही एक्सपीरियंस रहेगा। हम Jai Prakash Chouksey साहब आज जयपुर में आए और हम उनसे मिल पाए, इसलिए इनका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं Jai Prakash Chouksey साहब।
मुझे खुशी है, आप लोगों से मिलके मुझे भी बहुत खुशी है।
और धन्यवाद।